घर के वास्तो दोश का कारण केवल दिशा या वहां रखीवी चीज़े ही नहीं होती हैं, बलकि आपके द्वारा अपनाई जा रही कुछ आदिते भी हो सकती हैं। ऐसी ही कुछ गलत आदिते लोगों की अकसर नहाने के बाद नजर आती है नहाने के बाद अपनाई गई ये गलत आदिते या की गई ये गल्दिया आपके जीवन पर गहरा दुश प्रभाव डालती है अगर इन आदितों को जल से जल ठीक ना किया जाए तो धीरे धीरे ना सिर्फ आपके ग्रह कमजोर होते हैं बलकि नकारात्मक शक्तियों के प्रभाव से बात आपके जीवन पर तक बनाती हैं कई लोगों की ऐसी आदत होती है कि नहाते वक्त इस तरह से नहाते हैं कि खुद के गंदे कपड़ों के साथ साथ बातरूम में टंगे कपड़े तक गीले हो जाते हैं फिर उन सभी गीले कपड़ों को बातरूम में ही छोड़ कर लोग बाहर आ जाते हैं बता दे कि ऐसा करना आपके सूरे को कमजोर करता है इसलिए नहाने के बाद गीले कपड़ों को बिल्कुल भी छोड़ कर नहीं आना चाहिए बलकि उन्हें सही से बाहर सुखाना चाहिए कई लोगों की आदत होती है कि नहाने के बाद बातरूम में गंदा पानी जस कतस पड़ा छोड़ कर बाहर आजाते हैं ऐसा करने से राहो और केतु के साथ-साथ शनी ग्रे भी नाराज होते हैं और जीवन में इन ग्रोहों के क्रोध के चलते अनीकों परिशानिया पैदा होने लगती हैं जिनमें विवाह में अर्चन आना नौकरी में तरक्की रुख जाना शादी तूट जाना वैपार में भैंकर घाटा होना और घर में नकारात्मक्ता के कारण कले रहना आधी प्रमुक चीज़े हैं बात्रूम में तूटे हुए बाल छोड़ने से शनी देव के साथ साथ मंगल भी क्रोधित हो जाते हैं जिसके कारण धन हानी के साथ साथ करियर में भी बुरा असर पड़ता है यहां तक कि कई पीडियों तक चलने वाली आर्थिक तंगी भी इसी एक बुरी आदत के चलते और शनी एवं मंगल ग्रह के क्रोध के कारण उत्पन्न हो जाती है है